जगदम्बा घर में दियरा बार आईनी है। जगदम्बा घर में दियरा बार आईनी है। जगतारन घर में दियरा।
नवमी की तैयारी मैं अष्टमी के रात से ही कर ली थी। बहुत कुछ करना होता है और अकेले ही सारा काम करना होता है पूजा का, तो उसके लिए पहले से तैयारी कर लो तो बहुत ही आसान हो जाता है। और मुझे ये चना भिगोने रखना था तो भूल गई थी, तो फिर आ कर के मैंने चना भिगोया। किचन साफ़ करने आई थी तो अचानक याद आया, क्योंकि सामान सारा कुछ एक जगह रख दिया था, तो उसको देखा तो फिर मैंने काला चना भिगो दिया, क्योंकि भोग के लिए मैं बनाऊंगी हलवा पूड़ी और चना। आजकल बहुत खाना बर्बाद होता है, ऐसा बार बार देख रही हूँ यूट्यूब पर, तो इस बार मैंने डिसाइड किया कि कम ही खाना बनाऊंगी, बहुत ज़्यादा डब्बे में नहीं डालूंगी, क्योंकि बर्बाद करने से क्या फ़ायदा है। और ये सुबह का टाइम है जो कि तीन बज तीन बज के थर्टी मिनट पर मैं जगी और उसके बाद सबसे पहले मैंने पूजा का बर्तन धोया, क्योंकि रात को जो भोग लगाया था अष्टमी का तो रात को मैंने नहीं धोया था। किचन तो मैंने रात में ही साफ़ कर लिया था, जूठे बर्तन हटा लिए थे ताकि सुबह मुझे बहुत ही आसानी हो जाए। सुबह सफाई अगर करने लगो तो बहुत टाइम लग जाता है। और पूजा का बर्तन धो कर के रखा और फिर मैंने सोचा था कि आज चाय नहीं पीऊँगी, क्योंकि चाय पीने में मुझे बहुत ही टाइम लग जाता है। लेकिन फिर डिसाइड किया कि अगर चाय नहीं पीऊँगी तो दुर्गा सप्तशती का पाठ करूँगी तो मुझे नींद आने लगेगी, तो फिर मैंने सोचा कि चाय पी लेते हैं और फिर अपने लिए मैंने चाय बना लिया। चाय बनाया तो उसके साथ मैंने सोचा चलो नींबू पानी भी पी लेती हूँ। इस तरह से मैंने अपने लिए चाय बना लिया और नींबू पानी भी पी लिया। चाय की आदत ऐसी है कि ना भी चाहते हुए चाय पीना ही पड़ता है। अगर सुबह चाय ना पियो तो मुझसे कोई काम नहीं होता है। ये आदत अच्छी है या ख़राब मुझे पता नहीं, लेकिन अब तो आदत लग गई है तो लग गई है। कुछ कुछ आदत लग जाती है धीरे धीरे। सफाई करने की आदत तो बहुत लोगों को होती है, मुझे भी उसी तरह ये आदत है। और सभी चीज़ साफ़ रहे तो काम करने में अच्छा लगता है और अरेंज रहे तो बहुत ही आसानी से काम हो जाता है। चाय भी बना रही थी और मैं गैस का स्टोव ये सब भी पोंछ रही थी, रात को भी पोंछ लिया था। अब चाय बन गया, बैठ करके चाय पी रही थी तो बाहर देखा अभी अंधेरा है, ये साढ़े चार बज रहे हैं। चाय पीते पीते ये करीब पाँच बज गए। और उसके बाद मैंने नहा धो लिया, नहा धो करके अब घर का पूजा किया। उसके बाद सोचा कि चलो भो, पहले भोग बना लेती हूँ, उसके बाद दुर्गा सप्तशती का पाठ करूँगी, क्योंकि भोग में मुझे हलवा चढ़ाना था माता रानी को, तो अलग से मैंने स्टोव और बर्तन रखे हैं, उस पर मैंने माता रानी का भोग बनाया जो कि प्योर घी में बनाती हूँ।
और उसके बाद मैंने इस बार जो हलवा बनाया वो मैंने रेसिपी देखी थी, उसी मेज़रमेंट से बनाया। पता नहीं अभी तक तो मैंने टेस्ट नहीं किया है क्योंकि मेरा व्रत जो है वो दसवीं में खुलता है तो आज तक मेरा फलाहार रहता है, नौमी के दिन तक मेरा फलाहार रहता है। ये मेजरमेंट से था बराबर सूजी, जितना सूजी जितना चीनी और उतना ही घी का मेजरमेंट था। इस तरह से ये हलवा बनाया। मुझे लगा कि मैं जैसे बनाती थी वैसा ही हलवा ठीक है, लेकिन फिर भी चलो बनाया तो देखिए इस तरह से बन के तैयार हो गया। माँ बहुत ही अच्छा हलवा बनाती है और बिल्कुल ही सूजी को भूरा होने तक भूनती है, तो मैंने भी इस बार वही ट्राई किया, सूजी को अच्छे से गोल्डन ब्राउन किया। भोग बन गया माता रानी का। अब कन्या का भोग बनाना है तो एक तरफ मैंने चना भिगो करके जो रखा था उसको बॉयल होने के लिए प्रेशर कुकर में डाल दिया, साथ में तेज़पत्ता भी डाल दिया और हल्का नमक डालकर इसको बॉयल करने के लिए रख दिया। और इधर मैं अब हलवा बना रही हूँ, तो सेम वैसे ही मैंने कन्या के लिए भी हलवा बनाया। इसमें मैंने रिफाइंड ऑयल लिया, प्योर घी नहीं लिया है। और यही मेजरमेंट कप से बराबर ऑयल, बराबर सूजी और चीनी लिया। हलवा इस तरह से बन गया, लेकिन मुझे लग रहा था कि ये घी में तैर रहा है सूजी, ज़्यादा तेल हो गया। बार बार मुझे वही लग रहा था कि इतना ज़्यादा ऑयल कैसे सूजी मतलब सोख करेगा। उसके बाद फिर भी मैंने उतना ही चीनी लिया, क्योंकि दो चीज़ मैंने सेम मेजरमेंट से लिया था, तो उसी तरह से मैंने बनाया। आखिरकार हलवा बन गया, लेकिन मुझे थोड़ा लगा कि चीनी और तेल ज़्यादा हो रहा है। देखिए किस तरह से ये ऑयल में तैर रहा है। आप भी अगर इस तरह से ट्राई करेंगे बराबर बराबर, तो मुझे लग रहा है कि इसमें ऑयल थोड़ा कम होना चाहिए, बराबर नहीं होना चाहिए। जितना सूजी है उससे थ्री फोर्थ ऑयल होने से भी अच्छा हलवा बन जाता है। मतलब एक पोर्शन कम तेल डालना चाहिए और चीनी भी एक पोर्शन कम डालना चाहिए, तब हलवा अच्छा बन जाएगा। इस तरह से हलवा डार्क ब्राउन कलर का मैंने इस बार बनाया, माँ की तरह बनाने की कोशिश की। और उसके बाद मैंने साथ में आटा भी लगा लिया, क्योंकि इसमें पानी जो था वो था दो कप, एक कप सूजी, एक कप चीनी और एक कप तेल था, और पानी का जो मेजरमेंट था वो डबल था। तो इस तरह से देखिए ये हलवा बन गया। सोहा ने बोला नहीं टेस्ट अच्छा है हलवे का। और तब मैंने पूड़ी भी बेल करके पूड़ी भी तल लिया। पूड़ी के लिए अगर दो आदमी हो तो आराम हो जाता है, लेकिन अकेले ही बनाना है तो अकेले ही बन ही गया, सब कुछ बन ही जाता है। अगर आप कुछ सोच लो तो वो काम पूरा हो जाता है। बस हमें पेशेंस रखना पड़ता है और घबराना नहीं है कि इतना कैसे होगा काम। अब पूड़ी हलवा बन गया और चना भी बनाना है। मुझे लग रहा था कि अब थोड़ा मुझे दुर्गा सप्तशती का पाठ करने में देर हो रहा है, लेकिन चना बनने में बहुत टाइम नहीं लगता है। पहले मैं जैसे बनाती थी उसी तरह बनाया। पहले सोचा था कि यूट्यूब में जो देखा था उससे बनाऊंगी, लेकिन फिर बाद में डिसाइड किया कि नहीं, वैसे ही जैसे मैं बनाती हूँ अच्छा सूखा बनता है और देने में भी ठीक रहता है। डब्बे में डालने में गीला कैसे जाएगा सबको, तो इस तरह से मैंने सूखा ही चना बनाया। हम जहाँ पे रहते हैं वहाँ घर पे कन्या को लाना थोड़ा मुश्किल होता है, तो डब्बे में भर कर के बाहर ही जा कर के दे आते हैं। मंदिर में बैठी रहती हैं कन्या और फिर वहाँ जा कर के हम बांट आते हैं कन्या को। तो इस तरह से देखिए चना भी बन गया। टाइम अभी छः बजने वाले हैं, छः बज गए। मैंने देखा तो मुझे लगा कि नहीं अभी टाइम ठीक है, लेट नहीं हुआ है। देखिए बाहर बिल्कुल ही उजाला हो गया और फिर से मैंने नहा धो करके चेंज कर लिया। साड़ी पहननी थी हवन और पाठ के लिए मुझे आज नवमी को, तो तैयार हो करके मैं अब दुर्गा सप्तशती का पाठ करना स्टार्ट की हूँ। और दुर्गा सप्तशती का पाठ पढ़ने के बाद वही हवन करना है मुझे और उसके बाद आरती करना है। हस्बैंड साथ में रहते हैं तो हेल्प कर देते हैं। इस बार उन्हें ऑफिस के काम से बाहर जाना पड़ा तो हवन का काम वही करते हैं, तो इस बार मुझे करना पड़ा। सोहा बोली कि मैं डब्बे में सजा दूंगी खाना, तो ये काम उसने कर दिया, तो एक काम मेरा हो गया। हवन कर रही थी तो उसने बोला देख लो मम्मी, और वो चॉकलेट लाई थी कि मैं चॉकलेट दूंगी इस बार, तो किटकैट डाला कि पूड़ी चना नहीं खाएंगे तो किटकैट तो खा लेंगे। तो इस तरह से डब्बा तैयार हो गया और मैं अपना हवन कर रही हूँ। हवन भी हो गया। हवन करने के बाद आरती किया और अब किचन में आकर के देखा, किचन में काम हो गया था, सारा साफ हो गया था। किचन सिर्फ अरेंज करना था मुझे। अभी मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं, क्योंकि मुझे प्यास भी लग रही थी। अब लग रहा था शरबत चाय पीऊँ या जूस निकालूं, यही सोच रही थी। और बर्तन भी अरेंज कर रही थी साथ साथ। धीरे धीरे सारा कुछ कर लिया मैंने, बर्तन अरेंज कर लिया। बार बार लग रहा था कि नहीं जूस निकालने में मुझे बहुत ही अभी टाइम लग जाएगा, तो मैं शरबत ही पी लेती हूँ। सोहा भी अपना रूम में चली गई, ऑफिस था उसका, तो वो बोली कि मम्मी मेरे से जितना हुआ मैंने कर दिया, अब मुझे ऑफिस का काम करना है। फिर मैंने डिसाइड किया कि नहीं इतना कुछ किया है तो चलो जूस पी लेते हैं, जिससे थोड़ी एनर्जी आ जाएगी। और फिर मैंने मौसमी और अनार का जूस निकालना स्टार्ट किया। मौसमी के बीज निकालने होते हैं, नहीं तो वो कड़वा हो जाएगा जूस। इसलिए कोई भी काम मुझे करना है तो मैं उसको बहुत ही अच्छे से करने की कोशिश करती हूँ ताकि वो मतलब परफेक्ट हो। परफेक्ट तो नहीं हो पाता है, लेकिन फिर भी अपनी तरफ से मैं पूरी कोशिश करती हूँ। और फिर मैंने अपने लिए इस तरह से मौसमी और अनार काट करके रखा, अनार भी निकाल लिया। अनार काट रही थी तो उसके जूस एकदम जूसी अनार था, अभी प्रसाद में मैंने चढ़ाया था, वही सारे फ्रूट हैं। तो इस तरह से मैंने मौसमी भी छील लिया और उसके बाद जूस भी निकाल लिया। किसी काम को करने से पहले अगर हम मन में ये बना लेते हैं कि बाप रे ये काम तो बहुत बड़ा है, तो सच में वो काम बहुत बड़ा हो जाता है और उसको करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। उसकी बजाय जब हम उस काम को सोचते हैं कि नहीं इस तरह से हमें कर लेना है, तो वह काम बड़े ही आसानी से हो जाता है। इस बार हमें जाना था घूमने के लिए और थोड़ा ज़रूरी ही था, और मैं अगर नहीं जाती तो इससे सबको परेशानी होती, घर में बच्चे और हस्बैंड, उन लोगों को लगता कि नहीं फिर कोई नहीं जा पाता, इसलिए मैंने बिल्कुल भी कुछ नहीं बोला। जैसे जैसे उन लोगों ने प्लान किया मैं चली गई, क्योंकि पहली पूजा जो है वो रास्ते में पड़ रहा था, तो मैंने नहीं बोला कुछ और मैंने मन में बना लिया कि इस इस तरह से मैं कर लूँगी। फास्ट का खाना तो सभी जगह मिल ही जाता है, चाय है, फ्रूट है, ये सब तो अवेलेबल ही होता है, इसलिए मैंने बिल्कुल भी ऐसा नहीं सोचा कि नहीं हो पाएगा। तो सच में वो बहुत ही अच्छे से हो गया। रात के दो बजे हम घर पहुँचे और नेक्स्ट डे दूसरी पूजा थी और वो भी मैंने मन में प्लान कर लिया था कि ऐसे ऐसे कर लेना है, तो वो भी अच्छे से आराम से हो गया। और दुर्गा सप्तशती का पाठ करके वहाँ से निकले और घर में दो बजे तक पहुँच गए। इतना ही सोचना चाहिए कि हाँ देखो ये काम मैंने जैसे सोचा था उसी तरह से हो रहा है, तो बहुत हल्का हो जाता है और इससे किसी को परेशानी भी नहीं होती है। अगर मैं अपने बारे में सोच लेती कि नहीं मैं अभी घूमने नहीं जाऊंगी तो बच्चों को, हस्बैंड को लगता कि फिर तो कोई नहीं जा पाएगा, क्योंकि मुझे लिए बिना तो ये लोग नहीं जाते। इसलिए मैं चुपचाप उन लोगों ने जैसे जैसे प्लान किया था मैंने वैसा ही किया और फिर सब लोग खुश थे काफ़ी कि जो चलो जैसे प्लान किया उसी तरह से हो गया और दुर्गा पूजा का भी सब कुछ अच्छे से हो गया। इसी तरह से हमें अपने अलावा दूसरों के बारे में भी ज़रूर सोचना चाहिए, सिर्फ अपने बारे में ही नहीं सोचना चाहिए। इस तरह से नवरात्रि का व्रत का आज Navmi Puja का सब कुछ अच्छे से हो गया माता रानी की कृपा से। और अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए friends. Thank you, bye bye, मिलते हैं अगली वीडियो में।